हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं RB Singh RB Etech channel में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Water Temperature Sensor के बारे में, जो कि VDO मेक का है। बेसिकली ये इंजन के ऊपर माउंट होता है और ये टेम्परेचर इंजन का सेंस करके इंजन की कंट्रोलर की डिस्प्ले पे डिस्प्ले करता है। ये सेंसर रेजिस्टेंस के ऊपर आधारित होता है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे इस सेंसर को कैसे चेक किया जाता है कि ये सेंसर प्रॉपर वर्क कर रहा है या फॉल्टी है। VDO मेक Water Temperature Sensor को चेक करने के लिए हमारे पास में एक डिजिटल मल्टीमीटर होना चाहिए और किसी पॉट में पानी गर्म करने की व्यवस्था होनी चाहिए। इसके अलावा एक हमारे पास में थर्मामीटर या टेम्परेचर गन होनी चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रोसेस Temperature Sensor को चेक करने का। तो सबसे पहले हम मल्टीमीटर का नॉब जो है रेजिस्टेंस चेक करने के लिए 2000 रेजिस्टेंस यानी 2000 ओम पे सेट कर लेंगे। ये है इसमें 200 का और ये है 2000 ओम का आइकॉन। तो 2000 पे हम सेट कर लेंगे क्योंकि इसका जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है 50 ओम से 800 ओम के बीच में, इसलिए हम 2000 वाले आइकॉन पे सेट करेंगे। अब हम सेंसर की पिन और बॉडी के बीच में रेजिस्टेंस देखेंगे। तो हमने अभी पिन पे लगाया है और ये बॉडी पे कनेक्ट कर दिया है, जो कि लगभग साढ़े पाँच सौ ओम आ रहा है। साढ़े पाँच सौ ओम इंडिकेट कर रहा है कि इसका टेम्परेचर इस समय 35 से 40 के बीच में है और स्विच का टेम्परेचर इस समय एम्बिएंट टेम्परेचर यानी रूम के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग है। इसको प्रॉपर चेक करने के लिए हमको किसी पॉट में पानी लेना है और उसको धीरे-धीरे गर्म करना है। साथ में इस सेंसर का निचला हिस्सा उसी में रखना है और मल्टीमीटर से हमको साथ में इसका रेजिस्टेंस चेक करना है और उसी के साथ में हमको टेम्परेचर गेज भी उसी पानी में डाल के रखना है। तो अगर हमारा 40 टेम्परेचर हो रहा है उस समय इसका रेजिस्टेंस 520 बताना चाहिए, 520 ओम बताना चाहिए और 50 अंश सेंटीग्रेड पे 356 ओम बताना चाहिए। इसी तरीके से 70 डिग्री पे 145 ओम बताना चाहिए और 90 डिग्री पे 80 ओम बताना चाहिए। यानी बेसिकली इस चार्ट के अकॉर्डिंग रेजिस्टेंस बताना चाहिए तो हमारा सेंसर प्रॉपर वर्क कर रहा है। और इसका दूसरा विधि है देखने के लिए, इंजन पे जब लगा हो ये तो उस समय इसका वायर निकाल देना है और पार्टिकुलर टेम्परेचर गन से इंजन का टेम्परेचर देख लेना है और उस समय उस टेम्परेचर के अकॉर्डिंग इसका जो है मल्टीमीटर से हमको रेजिस्टेंस चेक करना है और चार्ट के अकॉर्डिंग हमारा ओम बताना चाहिए। यानी अगर 70 डिग्री टेम्परेचर इंजन का है तो 145 के आसपास में ओम बताना चाहिए, यानी 145 रेजिस्टेंस बताना चाहिए, तो हमारा ये सही है। अगर रीडिंग इससे 1-2% कम ज़्यादा है तो चलेगा, अगर ज़्यादा एरर है तो ये फिर फॉल्टी है, इसको रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। तो चलते हैं थोड़ा सा सेंसर को गर्म करके और देखते हैं इसकी रीडिंग में चेंज होता है या नहीं। तो हमने गिलास में थोड़ा सा गुनगुना पानी रखा है, अप्रॉक्सीमेट 50-60 डिग्री के आसपास होगा टेम्परेचर इसका। तो अब इसमें डालने के बाद हम देखते हैं रेजिस्टेंस क्या आ रहा है। तो ये हमारा पचा तीन सौ पचास ओम दिखा रहा है। 350 ओम का मतलब हो गया चार्ट के अकॉर्डिंग 50 अंश सेंटीग्रेड ग्लास के पानी का टेम्परेचर है। और एक बार देखते हैं इसको ठंडे पानी में डाल करके रीडिंग में कोई चेंजेस आता है या नहीं। तो अभी हमने इसको ठंडे पानी में कुछ देर के लिए डिप कर दिया है और उसके बाद में हम देखेंगे इसके रेजिस्टेंस में क्या फ़र्क आता है। सामान्य टेम्परेचर के पानी से निकालने के बाद में इसका रेजिस्टेंस आ रहा है लगभग साढ़े सात सौ। साढ़े सात सौ रेजिस्टेंस यानी साढ़े सात सौ ओम जो है इंडिकेट करता है कि इस पानी का टेम्परेचर लगभग 25 डिग्री के आसपास में है। तो हमने एक प्रोसेस बताया है कि टेम्परेचर सेंसर को कैसे चेक करना है और इसकी एक्यूरेट टेस्टिंग के लिए हमारे पास में टेम्परेचर गन होना चाहिए या टेम्परेचर गेज होना चाहिए। तो टेम्परेचर गेज की मदद से हम इसका टेम्परेचर देखेंगे और और पार्टिकुलर टेम्परेचर पे जो हमारा रेजिस्टेंस होना चाहिए वो चार्ट के अकॉर्डिंग होना चाहिए। अगर चार्ट के अकॉर्डिंग है तो हमारा सेंसर सही है, अदरवाइज़ सेंसर रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। तो ये था वीडियो हमारा। वीडियो में एक Water temperature Sensor को कैसे चेक करें और इस वीडियो को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो में अंत तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचें। Thank you for watching. धन्यवाद।